स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने FD की ब्याज दरें 0.25 प्रतिशत तक बढ़ाई। 180 से 210 दिन तक की FD पर अब मिलेगा 6 प्रतिशत रिटर्न। जी हां, देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने fixeddeposit ब्याज दरों में बढ़ोतरी की है। SBI ने 46 दिन से एक दिन तक की FD की ब्याज दर को चार दशमलव पचहत्तर प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच दशमलव पचास प्रतिशत किया है। वहीं 180 दिन से 210 दिन तक की FD पर अब पाँच दशमलव पचहत्तर प्रतिशत की बजाय छह प्रतिशत ब्याज मिलेगा। इस तरह 211 दिन से एक साल से कम समय की FD पर छह प्रतिशत की जगह छह दशमलव पच्चीस प्रतिशत ब्याज मिलेगा। बाकी अवधि की ब्याज दरों में बदलाव नहीं किया गया है। ये ब्याज दरें 15 मई से लागू हो गई हैं। ब्याज की यह दरें 2 करोड़ रुपए से कम की FD के लिए हैं। आपको बता दें कि FD से मिलने वाला ब्याज पूरी तरह से टैक्सेबल होता है। आप एक साल में FD पर जो भी ब्याज कमाते हैं वो आपकी एनुअल इनकम में जुड़ता है। कुल आय के आधार पर आपका टैक्स स्लैब निर्धारित किया जाता है। चूंकि FD पर अर्जित इंटरेस्ट इनकम को इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज माना जाता है, इसलिए इसे टैक्स डिटेक्टेड एंड सोर्स या टीडीएस के तहत चार्ज किया जाता है। जब आपका बैंक आपकी ब्याज आय को आपके अकाउंट में जमा करता है तो उसी समय टीडीएस काट लिया जाता है। आइए इस कड़ी में जानते हैं FD पर टैक्स से जुड़े कुछ पॉइंट्स के बारे में। नंबर एक, यदि आपकी कुल आय एक वर्ष में 2.5 लाख रुपए से कम है तो बैंक fixeddeposit पर टीडीएस नहीं काटता है। इसके लिए आपको फॉर्म 15G या 15H जमा करना पड़ेगा। ऐसे में अगर आप टीडीएस बचाना चाहते हैं तो फॉर्म 15G या 15H जरूर जमा करें। नंबर दो, यदि सभी FD से आपके इंटरेस्ट इनकम एक वर्ष में चालीस हजार रुपए से कम है तो टीडीएस नहीं काटा जाता। वहीं अगर आपकी ब्याज आय चालीस हजार रुपए से अधिक है तो 10% टीडीएस काटा जाएगा। पैन कार्ड नहीं देने पर बैंक 20% तक काट सकता है। चालीस हजार से ज्यादा इंटरेस्ट इनकम पर टीडीएस काटने का यह लिमिट 60 साल से कम उम्र के लोगों के लिए है। वहीं 60 साल से ज्यादा उम्र वाले लोगों के लिए यानी कि सीनियर सिटीजन्स के लिए FD में पचास हजार रुपए तक की आय टैक्स फ्री होती है। इससे ज्यादा आय होने पर 10% टीडीएस काटा जाता है। नंबर तीन, अगर बैंक ने आपकी एफडी इंटरेस्ट इनकम पर टीडीएस काट लिया है तो आपकी कुल आय इनकम टैक्स के दायरे में नहीं आती है, तो आप काटे गए टीडीएस को टैक्स फाइल करते समय क्लेम कर सकते हैं। ये आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो कैसी लगी आपको हमारी जानकारी, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा।